जय हिंद दोस्तों, स्वागत है Hp General Knowledge 53 की इस वीडियो में। आज हम डिस्कस कर रहे हैं Himachal Pradesh staff selection commission द्वारा आयोजित किया गया storekeeper का एग्ज़ाम, जो कि आज दिनांक 19/9/2021 को संपूर्ण हुआ। तो इसमें पहला जो प्रश्न था उसमें पूछा गया था the following truth table represent which Boolean function. Option दिए थे, ए जो था वो था एक्स, ऑप्शन बी था X plus Y, option C था वाई, ऑप्शन डी था नन ऑफ these. तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न जो था उसमें वन टू वन सेवन की पावर एट is equivalent to, यानी कि ये किसके समतुल्य है। तो इसका जो सही उत्तर था तो वो था option B zero two eight F sixteen, ये इसका जो था वो सही उत्तर था। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न भी कंप्यूटर से संबंधित था। प्रश्न में पूछा गया था in the absolute addressing mode, option दिए थे the operand is inside the instruction, दूसरा ऑप्शन था the address of the operand is inside the instruction, option C था the register containing address of the operand is specified inside the instruction, option D था the location of the operand is implicit. तो इसका जो सही जवाब था वो था option D, the location of the operand is implicit. अगला प्रश्न है dot M O V extension refer usually to what kind of files. तो dot M M O V extension जो थी जो है वो एनिमेशन या फिर मूवी फाइल्स के साथ लगती है। तो सी जो था इसका सही उत्तर था। अगला प्रश्न है what is the what is part of a database that holds only one type of information. Database का कौन सा पार्ट है जो केवल एक प्रकार की सूचना रखता है? तो इसका जो सही जवाब था वो है ऑप्शन डी फील्ड। अगला प्रश्न है who was the father of computer. तो सभी को पता होगा चार्ल्स बेबेज जो है उनको कंप्यूटर का पिता जो है वो कहा जाता है, कंप्यूटर का जनक इन्हें कहा जाता है। अगला प्रश्न था E E P R O M का पूर्ण रूप क्या है? तो E E P R O M का जो पूर्ण रूप है वो है electro electrically erasable programmable read only memory. तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब था। अगला प्रश्न है प्रथम पीढ़ी कंप्यूटर में किस इलेक्ट्रॉनिक घटक का प्रयोग हुआ है, यानी कि which electronics component is used in first generation of computer. तो इसका जो सही जवाब है वो है वैक्यूम ट्यूब। वैक्यूम ट्यूब्स का उपयोग जो था वो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर में हुआ था। अगला प्रश्न है कि why O M R is used, और या फिर ओ एम आर का प्रयोग क्यों होता है? क्या ये मेल स्कैन करने के लिए होता है, इमेज स्कैन करने के लिए होता है, डॉक्यूमेंट स्कैन करने के लिए होता है या फिर आंसर शीट स्कैन करने के लिए होता है। तो ओ एम आर का जो पूर्ण नाम है ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्नाइजेशन, तो इसका जो यूज़ होता है वो आंसर शीट को स्कैन करने के लिए होता है। क्वेश्चनेयर, एम सी क्यू इत्यादि जो है वो इसके द्वारा जो है वो स्कैन किए जाते हैं। अगला जो प्रश्न है यानी कि दसवां प्रश्न है कि जॉयस्टिक क्या है। जॉयस्टिक एक मेमोरी यूनिट है, ऑनलाइन गेम है, आउटपुट डिवाइस है या फिर इनपुट डिवाइस है। तो इसका जो सही जवाब है वो है option D input device. Joystick क्या है, एक इनपुट डिवाइस है। और कॉमनली यूज्ड इनपुट डिवाइस क्या है, तो कीबोर्ड जो है वो कॉमनली यूज्ड इनपुट डिवाइस है। अगला जो प्रश्न है, which is not a valid type of printer. तो ऑप्शन दिए हैं O C R, inkjet, daisy wheel या फिर डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। तो इसका जो सही जवाब है वो है O C R, optical character recognition, यानी कि ओ सी आर जो है वो एक वैध प्रकार नहीं है प्रिंटर का। ये जो है प्रिंटर कैरेक्टर का जो है उसको डिजिटल टेक्स्ट में ये कन्वर्ट करता है ओ सी आर। अगला प्रश्न है, वन निबल हैज़, एक निबल में क्या होते हैं, दो बिट होते हैं, चार बिट होते हैं, आठ बिट होते हैं या फिर सोलह बिट होते हैं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी चार बिट। एक निबल में जो होते हैं वो चार बिट होते हैं। अगला प्रश्न है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है, what does an operating system do. तो ऑप्शन दिए हैं memory management, file management, application management या फिर ऑल ऑफ द अबव. तो इसका जवाब है ऑप्शन डी, एक ऑपरेटिंग सिस्टम ये सभी कार्य जो है वो करता है, मेमोरी मैनेजमेंट का कार्य करता है, फाइल मैनेजमेंट का कार्य करता है और एप्लीकेशन मैनेजमेंट का कार्य भी ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो करता है। अगला प्रश्न है, इंट्रानेट क्या है, क्या ये लोकल एरिया नेटवर्क है, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क है या फिर वाइड एरिया नेटवर्क है या फिर इनमें से कोई भी नहीं है। तो इसका जो सही जवाब है वो है option C wide area network. Internet जो है एक वाइड एरिया नेटवर्क है। अगला जो प्रश्न है वो है कि एक हज़ार चौबीस बाइट किसके बराबर होते हैं। ऑप्शन दिए हैं, ए जो दिया है वो है दो की पावर तेरह, ऑप्शन बी है दो की पावर बारह, ऑप्शन तीन है दो की पावर ग्यारह, ऑप्शन चौथा है दो की पावर दस। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी दो की पावर दस। अगला प्रश्न है, using M S M S Word we can simply paste picture, type, format a text या फिर ऑल ऑफ द अबव. तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा ऑल ऑफ द अबव. अगला प्रश्न है, internal hard disk is removable but not fixed, removable not fixed या फिर फिक्स्ड।
तो इसका जो जवाब है वो है ऑप्शन बी रिमूवेबल। अगला प्रश्न है, which has the shortest access time? क्या वो वर्चुअल मेमोरी में है, सेकेंडरी मेमोरी है, कैशे मेमोरी में है या फिर इन सभी में है? तो कैशे मेमोरी में जो है वो शॉर्टेस्ट एक्सेस टाइम होता है। सो ऑप्शन सी जो होगा वो सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, programs stored in ROM are called as. जो रोम में भंडारित प्रोग्राम है उनको क्या कहा जाता है? तो उनको कहा जाता है फर्मवेयर। ऑप्शन डी जो है वो सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, एनालॉग कंप्यूटर किसकी आपूर्ति पर कार्य करता है? Analogue computer work on the supply of. तो ऑप्शन है physical strength, natural strength, magnetic strength या फिर कंटिन्यूस इलेक्ट्रिक पल्सेस। तो इसका जो सही जवाब है वो है option D, continuous electric pulses पर ये सप्लाई कार्य करता है, आपूर्ति कार्य करता है। अगला प्रश्न है कि program execution time would be minimum if the programs are written in. तो ऑप्शन दिए हैं assembly language, high level language, machine language या फिर नन ऑफ the above. तो इसका सही जवाब होगा option C, machine language. Sorry, इसके बाद 22 आएगा। तो हमारा जो अगला प्रश्न है वो है कि a device that transmits message in verbal form is, संदेश को वाचिक रूप में संचारित करने वाला डिवाइस क्या है? ऑप्शन है audio response unit, magnetic tape, card punch या फिर ऑडिट ट्रेल। तो इसका जो सही जवाब है वो है audio response unit, option A सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, what is the main folder on a storage device called? Storage device पर जो मुख्य फोल्डर है वो क्या कहलाता है? तो उसको कहते हैं रूट डायरेक्टरी। ऑप्शन बी सही जवाब है। अगला जो प्रश्न है, प्रश्न है कि डिजिटल कंप्यूटर किसके सिद्धांत पर आधारित है? तो डिजिटल कंप्यूटर जो है वो गणना के सिद्धांत पर आधारित है। ऑप्शन ए जो होगा वो इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सी यूनिक्स की विशेषता है? Multi user, multitasking, kernel manage data या फिर यह सभी। तो ये सभी जो हैं वो यूनिक्स की विशेषता दर्शाते हैं। अगला प्रश्न है, ऑपरेटिंग सिस्टम में प्रोग्राम क्या है जो प्रोसेसर प्रबंधन करता है? What is the program in the operating system that does processor manage? Option दिए हैं job scheduler, traffic controller, process scheduler या फिर डिस्पैचर। तो इसका जो सही जवाब है ट्रैफिक कंट्रोलर, ऑप्शन बी सही जवाब है। अगला प्रश्न है, मल्टी प्रोसेसिंग क्या है? एक कंप्यूटर को अनेक प्रोसेसर रखने की अनुमति देती है या फिर सभी मुख्य कंप्यूटर विक्रेताओं द्वारा पूर्णतः स्पष्ट है या फिर अनेक प्रक्रमों को एक साथ चलन की अनुमति देता है या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम को सरल बनाता है।
तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option C, to allow multiple process to run simultaneously known as multi processing. अगला प्रश्न है, which Excel feature enable pre defined layout to select table in the worksheet. Option है autograph, auto format, header and footer या फिर स्पेलिंग एंड ग्रामर। तो इसका सही जवाब होगा ऑटो फॉर्मेट, ऑप्शन बी जो है सही जवाब है। अगला प्रश्न है, the process और of communicating with a file from a terminal is, क्या ये ह्यूरिस्टिक कहलाता है, इंटरैक्टिव कहलाता है, इंटेरोगेशन कहलाता है या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी इंटेरोगेशन। अगला जो प्रश्न है वो है कि डिजिटल हस्ताक्षर क्या है। तो बाइनरी रूप में जो हस्ताक्षर हैं उनको डिजिटल हस्ताक्षर कहा जाता है, ऑप्शन बी सही जवाब है। अगला प्रश्न है, which is not a class of local area network. तो 38 का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी, ये सभी जो हैं वो इसके आंसर हैं। अगला प्रश्न है, the main memory holds data and program. तो इसका जो सही जवाब है वो है टेम्परेरी, अस्थायी रूप से, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न, the most common input device is the, the most common input device is keyboard. ये मैंने आपको पहले भी बताया कि कीबोर्ड जो है वो मोस्ट कॉमन इनपुट डिवाइस है। अगला जो प्रश्न है कि special effect use to introduce slides in a presentation are called. तो इसका जो सही जवाब है वो है ट्रांजिशन, ऑप्शन बी सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, कंपाइलर और ट्रांसलेटर किसके एक रूप हैं। तो इसका जो सही जवाब है तो कंपाइलर और ट्रांसलेटर जो है वो सॉफ्टवेयर के एक रूप हैं, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि क्या निर्मित करने के लिए निजी कंप्यूटरों को एक साथ जोड़ा जा सकता है। क्या ये इंटरप्राइज है, नेटवर्क है, सुपर कंप्यूटर है या फिर सर्वर है। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी नेटवर्क। तो नेटवर्क निर्मित करने के लिए सभी कंप्यूटर को जो है एक साथ जोड़ा जा सकता है। अगला प्रश्न है, first super computer develop in India is. तो भारत में विकसित किए जाने वाला पहला सुपर कंप्यूटर कौन था, तो उसका क्या नाम था? तो उसका जो नाम था वो था परम 8000। परम 8000 जो था वो भारत में निर्मित पहला सुपर कंप्यूटर था। अगला प्रश्न है कि ऑल कंप्यूटर मस्ट हैव, सभी कंप्यूटर में क्या होना चाहिए? एक ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए, अबंडेंट प्रिंटर होना चाहिए, वायरस चेकिंग प्रोग्राम होना चाहिए या फिर वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर होना चाहिए। तो सबसे पहले तो वही कंप्यूटर में होना चाहिए ऑपरेटिंग सिस्टम। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन ए है। अगला जो प्रश्न है वो है कि कंप्यूटर डेटा में जो त्रुटि है वो क्या कहलाती है, और एरर जो है कंप्यूटर में वो क्या कहलाता है, तो उसको कहते हैं भाई बग। बग जो है वो कंप्यूटर डेटा में त्रुटि जो है वो कहलाती है। अगला प्रश्न है कि बेसिक जो है वो कैसी लैंग्वेज है, तो इसका जो सही जवाब है वो है option B, basic is a procedural language. अगला प्रश्न है to restart the computer which key is used, तो कंप्यूटर को रिस्टार्ट करने के लिए जो की यूज़ की जाती है कंट्रोल एल्ट प्लस डिलीट, ये जो है वो कंप्यूटर को रिस्टार्ट करने के लिए दबाई जाती है। ऑप्शन डी जो है वो सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि powerful key that lets you exit a program when pushed, शक्तिशाली कुंजी जो आपको एक प्रोग्राम से बाहर निकलने की अनुमति देती है जब दबाते हैं उसको क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाते हैं एस्केप की। ऑप्शन बी सही जवाब है। अगला जो प्रश्न है कौन सा मेनू टाइप जो है वो ड्रॉप डाउन मेनू भी कहलाता है, तो पुल डाउन मेनू जो है उसको ड्रॉप डाउन मेनू भी कहलाते हैं। ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि, कि एक लघु आकृति जो स्क्रीन पर कुछ एप्लीकेशन को चित्रित कहला करती है क्या कहलाती है, वो कहलाती है आइकन। अगला जो प्रश्न है इसमें पूछा गया है कि एक इन्वर्टर कौन सा गेट भी कहलाता है, तो इन्वर्टर जो है वो not gate, N O T gate जो है वो कहलाता है। ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला प्रश्न है कौन सी सॉफ्टवेयर की विशेषता नहीं है, ऑप्शन ए है सॉफ्टवेयर घिसता नहीं है, सॉफ्टवेयर लोचशील है, तीसरा ऑप्शन है सॉफ्टवेयर निर्मित नहीं होता, और चौथा ऑप्शन है सॉफ्टवेयर हमेशा सही होता है। तो ये भाई गलत है, ऑप्शन डी जो है वो सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि C is a high level language which is developed by, तो ये किसके द्वारा विकसित की गई थी, तो डेनिस रिची के द्वारा ये विकसित की गई थी। कब की गई थी, 1972-1973 में ये विकसित की गई थी। अगला प्रश्न है a set of instruction design to perform a specific task is known as procedure, तो ऑप्शन डी जो है वो सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है what is the full form of S Q L, S Q L की जो फुल फॉर्म है वो है structures query language, sorry structure query language जो है वो एस क्यू एल की फुल फॉर्म है। ऑप्शन सी जो है वो सही जवाब होगा। अगला प्रश्न जो है हिमाचल प्रदेश से संबंधित है, हिमाचल प्रदेश के सामान्य ज्ञान से संबंधित प्रश्न है। प्रश्न में पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश में जनगणना 2000 के अनुसार हिमाचल प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी थी, तो भाई ये थी अठासठ लाख चौंसठ हज़ार छः सौ दो। ऑप्शन सी जो है वो सही जवाब है। इसमें मेल्स की पॉपुलेशन जो है वो चौंतीस लाख इक्यासी हज़ार आठ सौ तिहत्तर थी और फीमेल की पॉपुलेशन जो थी वो तैंतीस लाख बयासी हज़ार सात सौ उनतीस थी।
तो अगला प्रश्न देखते हैं कि हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले का जिला मुख्यालय कहाँ है? तो किन्नौर जिले का जिला मुख्यालय जो है वो रिकांग पियो में है। ऑप्शन डी जो है वो सही जवाब है। चौंतो घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो चौंतो घाटी हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में स्थित है। हमारा अगला प्रश्न है, बुदिल हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? तो बुदिल जो है हिमाचल प्रदेश की रावी की सहायक नदी है। अगला प्रश्न है कि लंबा डग जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश की किस नदी पर निर्मित है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन था, वैसे तो लंबा डग हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है 25 मेगावाट की एक परियोजना है, जो कि हिमाचल प्रदेश के बैजनाथ में, बैजनाथ उपमंडल में लोहाड़ी नामक जगह पर ये बन रही है, जो कि लंबा डग उस खड्ड का नाम है, वहीं पर बन रही है। परंतु लंबा डग जो खड्ड है वो बाद में उहल नदी के साथ ये मिल जाती है। उहल नदी की ट्रिब्यूटरी है लंबा डग और उहल नदी बाद में ब्यास के साथ मिल जाती है। तो इसका उत्तर जो था वो ऑप्शन ए ब्यास सही होगा। ब्यास नदी पर ये निर्मित है लंबा डग जल विद्युत परियोजना, हिमाचल प्रदेश के जिला कांगड़ा के बैजनाथ में ये बन रही है, 25 मेगावाट की ये परियोजना। अगला जो प्रश्न है, Harirai temple is located at which place? तो हरिराय मंदिर जो है हिमाचल प्रदेश के जिला चंबा में ये स्थित है। ऑप्शन डी जो है सही जवाब है। अगला प्रश्न है, D D O S attack which was in news recently is associated with which field? तो ये जो अटैक हाल ही में समाचारों में था वो साइबर सुरक्षा से संबंधित था। ऑप्शन बी जो है वो सही जवाब है। अब देखते हैं अगला प्रश्न कि किस देश के राष्ट्रीय महासागरीय एवं वातावरणीय प्रशासन ने हाल ही में न्यू क्लाइमेट नॉर्मल्स जारी किया? ऑप्शन है यूएसए। तो यूएसए ही इसका सही जवाब है। ऑप्शन ए जिसने भी लगाया है वो सही है। अगला प्रश्न है कि कोविड नाइन्टीन महामारी का सामना करने के लिए भारतीय सशस्त्र सेना द्वारा हाल ही में प्रारंभ किए गए ऑपरेशन का क्या नाम था? तो इसका नाम जो था रखा था ऑपरेशन को जीत, ये रखा था। अगला प्रश्न है कि जो कि ये सामान्य ही है प्रश्न है, ये आपने खुद सॉल्व करने हैं, फिर भी मैं बता देता हूँ। जैसे पक्षी का संबंध पंख से है तो मछली का संबंध किससे है? मीन पक्ष से है, फिन से है। अगला जो है ये आपने खुद कर लेना, एक वन वन ये आपने दोनों प्रश्न खुद कर लेने हैं। अगला प्रश्न है कि Bijri development block is located in which district of Himachal? Bijri विकास खंड जो है हिमाचल प्रदेश में किस जिले में स्थित है? तो बिजड़ी जो है हमीरपुर में है। अगला प्रश्न है, महाराणा प्रताप सागर झील को इस नाम से भी जाना जाता है, किस नाम से जाना जाता है? तो इसको पोंग झील के नाम से जाना जाता है। रूपा वैली कहाँ पर है हिमाचल प्रदेश में? तो रूपा वैली जो है वो हिमाचल प्रदेश के किन्नौर में ये स्थित है। किन्नौर में कहाँ पर है? तो रूपा वैली है। रूपा वैली का जो एक फेमस गांव है रुक्षंग, रुक्षंग जो है किन्नौर वैली की रूपा वैली का, सॉरी किन्नौर जिले की रूपा वैली का एक बहुत ही सुंदर सा गांव है। अगला प्रश्न है कि सीतीधार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो सीतीधार जो है हिमाचल प्रदेश के जिला कुल्लू में स्थित है। ऑप्शन सी जो है सही जवाब है। अगला प्रश्न है 129, यानी कि पौरी मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो ये भैया मनाया जाता है लाहौल स्पीति में। तो लाहौल स्पीति में ये जो है त्रिलोकीनाथ देवता है, उनके लिए उनके वहाँ पर ये मनाया जाता है। अगला प्रश्न है रानी खैरगढ़ी हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित थी? तो मंडी से ये संबंधित थी, मंडी षड्यंत्र से ये संबंधित थी रानी खैरगढ़ी। अगला प्रश्न है बुशहर रियासत के संस्थापक कौन थे? तो प्रद्युमन जी जो थे वो बुशहर रियासत के संस्थापक थे। हिमाचल प्रदेश के त्रिगर्त रियासत की राजधानी थी। हिमाचल प्रदेश की त्रिगर्त रियासत की राजधानी जो थी वो नगरकोट थी। ऑप्शन बी सही जवाब है। अगला प्रश्न है बैजनाथ का पुराना नाम क्या था? तो बैजनाथ का जो पुराना नाम था वो था किरग्राम। ऑप्शन सी सही जवाब है। ये प्रश्न आपने खुद सॉल्व कर लेना है और हमें कमेंट सेक्शन में बताना है कि इसका आंसर क्या है। अगला प्रश्न है कि सूर्य प्रकाश द्वारा शरीर को कौन सा विटामिन प्रदान किया जाता है? तो सूर्य के प्रकाश द्वारा विटामिन डी जो है वो हमारे शरीर को प्रदान जो है वो किया जाता है। अगला प्रश्न है उसमें पूछा गया है कि जो प्रोटीन कैलोरी कुपोषण कारित करता है वो क्या करता है, कौन सा विटामिन करता है? तो इसका ऑप्शन जो है वो ऑप्शन डी सही है, क्वाशियो क्वाशियोरकोर जो है वो इसका सही उत्तर है। हमारा अगला जो प्रश्न है कि बैरोमीटर का आविष्कार किसने किया था? तो बैरोमीटर का जो आविष्कार किया था वो किया था इटली के वैज्ञानिक ने। इटली के एक वैज्ञानिक थे, उनका जो नाम था वो था इवान जोलिस्टा टोलिसिली टोरिसिली। उन्होंने इसका आविष्कार किया था। कब किया था? 1643 में इसका उन्होंने आविष्कार किया था। तो सी जो है सब सही जवाब है। अगला जो प्रश्न है उसका क्विक लाइम का रासायनिक नाम क्या है? तो कैल्शियम ऑक्साइड जो है वो क्विक लाइम का रासायनिक नाम है। इसको ऑक्सा कैल्शियम भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा ऋग्वैदिक समाज में अज्ञात था? तो बाल विवाह जो था वो ऋग्वैदिक काल में जो था वो अज्ञात था।
अगला प्रश्न है, किसके अधीन चोल साम्राज्य अपने चरम पर पहुंचा? तो राजराज जो थे वो उनके अधीन चोल साम्राज्य थे वो अपने चरम पर पहुंचे। सॉरी, एक प्रश्न रह गया। कर्नाटक में जैन धर्म के प्रसार का श्रेय किसे दिया जाता है? तो चंद्रगुप्त मौर्य को जो है वो इसका श्रेय दिया जाता है। अगला प्रश्न है, प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल के नवाब के रूप में सिराजुद्दौला का उत्तराधिकारी कौन था? तो मीर जफर जो था वो उस सिराजुद्दौला का उत्तराधिकारी बना था। अगला प्रश्न है, भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया? तो विनोबा भावे ने जो था वो भूदान आंदोलन जो था वो प्रारंभ किया था 1951 में। अगला प्रश्न है, आर्य समाज की स्थापना किस वर्ष हुई? तो 1875 में आर्य समाज की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, लोकसभा और राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? तो बारह सदस्य जो है वो राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। अगला जो प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रपति है एक, तो वो एक नामधारी कार्यपालिका है, ऑप्शन बी सही जवाब है। अगला प्रश्न है, बयालीसवां संविधान संशोधन विधेयक किस वर्ष पारित हुआ था? तो ये हुआ था 1976 में। अगला प्रश्न है, अतिरिक्त राजस्व प्राप्त करने के लिए लगाया गया अस्थायी कर क्या कहलाता है? तो उसको कहते हैं अधिकर, ऑप्शन डी जो है वो सही जवाब है। अगला प्रश्न है, कीमत सूचकांक का मुख्य प्रयोजन रिक्त स्थान में परिवर्तन को मापना है। तो किस चीज को मापना है? तो ये मापना है बाइंग पावर को, ऑप्शन सी यानी कि धन की क्रय शक्ति को मापना है, ऑप्शन सी सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, पृथ्वी अपने अक्ष पर चारों ओर घूमती है, कहाँ से कहाँ? उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम, दक्षिण से उत्तर या फिर पश्चिम से पूर्व। तो डी ऑप्शन सही जवाब है, पश्चिम से पूर्व की तरफ ये घूमती है। अगला प्रश्न है, उत्तरी गोलार्ध में धाराएं किसके कारण अपने दाईं ओर विक्षेपित होती हैं? तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी, कोरियोलिस फोर्स के द्वारा ये विक्षेपित होती हैं। अगला प्रश्न है, which is not a warm current, कौन सी गर्म धारा नहीं है? तो वेंगुएला की धारा जो है वो एक ठंडी धारा है, ये अटलांटिक महासागर की धारा है, तो ये ठंडी धारा है, ये गर्म धारा नहीं है, ऑप्शन ए सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि किस राज्य में प्रचुर मात्रा में काली मृदा पाई जाती है? तो महाराष्ट्र में प्रचुर मात्रा में काली मृदा पाई जाती है, ऑप्शन बी जो है वो सही जवाब है। अगला प्रश्न है, कौन सी रबी फसल नहीं है? तो गेहूं है, अलसी है, जौ है, चावल जो है वो नहीं है, ऑप्शन ए सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, एंटोनियम ऑफ कैंडल इज, तो इसका जो एंटोनियम होगा वो होगा एक्सटिंग्विश, ऑप्शन डी सही जवाब है। अगला प्रश्न है, one word substitution for a person who is against the standard of ordinary society especially in dressing is known as hippie, option B सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, we must buy the ticket for the movie in advance, option C जो है वो सही जवाब होगा।
अगला प्रश्न है meaning of the idiom by fair mean or foul, यानी कि इन एनी वे, हॉनेस्ट और डिसऑनेस्ट, ऑप्शन सी सही जवाब है। अगला प्रश्न है माता पिता में कौन सा समास है? तो माता पिता में समास जो है वो द्वंद्व समास है। पराजय में उपसर्ग है परा, और धरती का जो पर्यायवाची है वो धरणी है। बाई पच जाना का मतलब होता है शांत होना। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताइए। अगर इस वीडियो का पार्ट टू भी चाहते हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिख भेजिए। हम आपके लिए क्वेश्चन 50 से लेकर 100 तक का जो बाकी के प्रश्न बच गए हैं वो आपके लिए जल्द लेके जरूर आएंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ, देखिए इसकी अन्य और भी नॉलेजेबल वीडियो। तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद।